नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सबको आपके अपने चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो WPL का 12वां मुकाबला खेला जाना है Mumbai Indians women's versus Gujarat women's के बीच में, इस मैच के बारे में। ठीक है, इस मैच के बारे में आपको पूरी प्रीव्यू दूंगा कंप्लीट, जिससे आप अपने खुद से टीम बना सकते हो, आपको किसी का टीम कॉपी करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो पूरी स्टार्स क्या पिच रिपोर्ट रहेंगे, इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन है, ग्रैंड लीग्स की पिक्स क्या होने वाली है, कौन से प्लेयर को आप अपने स्मॉल लीग की टीम में रखोगे, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में अभी बताने वाला हूं। तो वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। इसके साथ चैनल पर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, क्योंकि यहाँ पे गाइज आपको इसी तरह के कंटेंट मिलते रहते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट काम गाइज, अभी तक आपने Telegram Channel से ज्वाइन नहीं हो तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक है, जाइए ज्वाइन कीजिए, बिल्कुल फ्री है। वहाँ पे आपको डेली स्मॉल लीग GL का टीम बिल्कुल फ्री मिलता है, जिससे अगर आप dream11 पे या कोई भी फैंटेसी ऐप पे प्ले करोगे तो आपको हमेशा बेनिफिट होगा, वहाँ पे आपको लॉस कभी नहीं होगा, लॉस आपका सारा का सारा कवर हो जाएगा। तो जाइए, बिल्कुल फ्री है, टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए। और जो फाइनल स्मॉल लीग GL का टीम मिलता है वो आपको टेलीग्राम पे ही मिलते हैं, जो आफ्टर टॉस अपडेट आती है वो सब कुछ आपको टेलीग्राम पे मिलते हैं। तो टेलीग्राम को ज्वाइन करना सबसे ज़रूरी काम है। तो चलिए अब इस मैच के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं कि क्या इस मैच में होने वाला है। तो गाइज, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इस मैच के पिच रिपोर्ट के बारे में। ठीक है, देखिए ये जो मैच खेला जाएगा ब्रेबॉर्न स्टेडियम मुंबई में ये मुकाबला होने वाला है। और यहाँ का जो ग्राउंड है गाइज, यहाँ पे स्पिनर को बहुत अधिक टर्न मिलती है। जितने भी मुकाबले इस ग्राउंड पे हो रहे हैं स्पिनर अधिक विकेट निकाल रहे हैं। ठीक है, बट यहाँ पे पेसर भी चलते हैं, तो वो कौन से पेसर बॉलर है वो आपको आगे पता चल जाएगा वीडियो में, अगर आप वीडियो पूरे कंटिन्यू देखेंगे तो। और इसके अलावा यहाँ पे बैट्समैन को पूरी तरह से हेल्प है। ठीक है, यहाँ पे स्कोर आपको ज़्यादा बनते हुए देखेंगे। और गाइज यहाँ पे जो मुंबई इंडियंस का टीम है ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है, इस ग्राउंड पे इसका रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा है। ठीक है, तो आपको मुंबई इंडियंस के ही फेवर में अपनी टीम को क्रिएट करना है और मुंबई के अधिक से अधिक ही प्लेयर आप अपने टीम में रखेंगे। वो कौन कौन से प्लेयर है जिनको आपको रखना है, सब कुछ मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। और गाइज एक और यहाँ पे इम्पोर्टेंट बात, गुजरात टाइटंस के जो टीम है उसके कौन कौन से प्लेयर को ड्रॉप करना है और कौन से प्लेयर जो है उसको आपको पिक करना है अपने टीम में, वो सब कुछ मैं आपको टीम बनाते वक्त सब कुछ मैं आपको क्लियर तरीके से बता दूंगा। बस आपको वीडियो को पूरे कंप्लीट देखना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने पिच रिपोर्ट की बात आपको बता दी। अब गाइस यहाँ पे देखिए इसके जो पिच डिटेल्स है इसके बारे में थोड़ा हम लोग डिस्कस करते हैं कि इस ग्राउंड पे कितने मैच WPL का हो चुका है। तो गाइस देखिए टोटल मैच यहाँ पे WPL का इस साल 2023 में 5 मुकाबले हुए हैं, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम 2 बार मैच को विन किया है, ठीक है। और वहीं बैटिंग सेकंड करने वाली टीम 3 बार मैच को विन किया है। हाईएस्ट स्कोर यहाँ पे 223 रन का 2 विकेट पे दिल्ली का टीम ने किया था। लोएस्ट स्कोर 138 रन 10 विकेट पे RCB की टीम ने किया था, रॉयल चैलेंजर, ठीक है। एवरेज स्कोर यहाँ का फर्स्ट इनिंग का आपको 175 मिलेगा, जो हाईएस्ट स्कोर है, बैटिंग फ्रेंडली ग्राउंड है। और वहीं सेकेंड इनिंग में 163 का एवरेज स्कोर आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हो गई आपका पिच रिपोर्ट, ठीक है। अब गाइस सीधे हम लोग बात करते हैं प्लेयर्स के बारे में कि कौन कौन से प्लेयर्स है जो इम्पोर्टेंट है और उनके स्टार्ट्स क्या है, उसके रिकॉर्ड्स क्या है पिछले मैचों में, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पे मुंबई इंडियंस के जो प्लेयर्स है इसके बारे में, क्या प्लेइंग 11 रहने वाली है और रिसेंट का स्कोर क्या है, ठीक है, और क्या इनके बॉलिंग बैटिंग स्टाइल है। तो यहाँ पे देखिए गाइस एक नंबर पे आएंगे एच मैथ्यूज, जो काफ़ी हार्ड हिटर बल्लेबाज है और ओपनिंग में आएगी। प्लस इसका रिसेंट स्कोर भी आप देख सकते हैं, 47 रन का पहले पारी, 0 wicket, 77 run 3 wicket, 32 run 3 wicket, 12 run 1 wicket. तो गाइस देखिए ये प्लेयर आपको कहीं ना कहीं से पॉइंट देने वाली है, ठीक है। एक नंबर पे आएगी ओपनिंग में, प्लस राइट हैंड का बल्लेबाज है और right arm off break bowler है, ठीक है। तो बॉलिंग से भी आपको बेनिफिट देगी। तो देखिए यहाँ पे बॉलिंग से भी काफ़ी अच्छी विकेट निकाल रही है और ऑफ स्पिनर गेंदबाज है। तो ये प्लेयर इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं आप अपने इसको स्मॉल लीग के टीम में या फिर ग्रैंड लीग में भी रखते हो तो आपका टीम अच्छा परफॉर्मेंस करेगा, ठीक है। तो और इनके साथ आएगी वाई बाटिया, ठीक है। विकेट कीपर सेक्शन से रहेंगी, लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज, कभी कभी गेंदबाजी भी कर लेती है। तो वहीं देखिए इसका रिसेंट स्कोर पहले मैच में 1 रन, इसके बाद 23, इसके बाद 41, इसके बाद 42, यानी कि इसका भी परफॉर्मेंस जो है काफ़ी ठीक है, एवरेज जा रहा है, इसको आप अपने टीम में रख सकते हैं, ठीक है। वहीं बात करते हैं 3 नंबर पे एन शिखर ब्राउन है, जो राइट हैंड के बल्लेबाज है, राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है। देखिए यहाँ पे इसका recent score 23 run plus 2 wicket, 55 run plus 1 wicket, 23 run plus 0 wicket, 45 run 0 wicket. तो इसका भी रिकॉर्ड काफ़ी ठीक ठाक है, इसको भी आप अपने ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग की टीम में आसानी से पिक कर सकते हो। वहीं बात करते हैं 4 नंबर पे एच कौर है, जो टीम के कैप्टन है, राइट हैंड के बल्लेबाज है, राइट आर्म ऑफ स्पिनर गेंदबाजी भी करते हैं कभी कभी। तो गाइस देखिए अभी तो इस मैच में जो भी मुकाबले खेली है उस मैच में कहीं ना अभी कभी भी यहाँ पे गेंदबाजी नहीं की हुई है, ठीक है।
बट इसका स्कोर जो है काफ़ी ठीक है। देखिए पहले मैच में 65 रन की पारी खेली थी, लंबी पारी खेली थी, ठीक है। सेकेंड मैच में इसका बैटिंग नहीं आया और थर्ड मैच में 11 रन के पारी और फिर फोर्थ मैच में यहाँ पे 53 रन की लंबी पारी खेली थी। तो कहीं ना कहीं देखिए यहाँ पे ये जो है 250 अपने नाम कर दी है। तो ये भी जो प्लेयर है काफ़ी इम्पोर्टेंट है, इसको भी आप अपने टीम में ऐड कर सकते हो ग्रैंड लीग या फिर स्मॉल लीग में, ठीक है। 5 नंबर के प्लेयर हैं यहाँ पे धारा गुजर, ठीक है, अभी ऐड हुआ है। तो देखिए पिछले चारों मुकाबले में नहीं खेला है, तीनों मुकाबले में, और ये जो चौथा मुकाबला हुआ है इसमें खेली है, ठीक है। तो इसमें ये प्लेयर खेली है बट कोई इसका परफॉर्मेंस नहीं निकल के आया, तो चाहे तो आप इसको ड्रॉप कर सकते हो। और देखिए लेफ्ट हैंड के बल्लेबाज है तो फिर इसको यहाँ पे रिस्क है, यहाँ कुछ ऐसे बॉलर है जिनके चलते इसको रिस्क है। जैसे कि यहाँ पे देखिए स्नेह राणा है, राइट आर्म ऑफ स्पिनर गेंदबाज है, उसके बॉल पे ये आउट हो सकती है। और एक और प्लेयर है जो काफ़ी विकेट टेकर नेचर के है, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक गार्डनर, इसके बॉल पे भी ये आउट हो सकती है। तो आपको रिस्क लेना नहीं है, इसको आप अपने टीम से ड्रॉप ही कर दे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। 4 नंबर पे आएगा अमलिया केयर, जो राइट हैंड के बल्लेबाज, right arm leg break bowler है, 45 रन प्लस 2 विकेट, और दूसरे मैच में 2 विकेट, तीसरे मैच में 0 विकेट, चौथे मैच में 2 विकेट। तो कहीं ना कहीं ये भी प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट साबित होता है, आप अपने स्मॉल लीग ग्रैंड लीग जो में चाहे उसमें आप अपने टीम में ऐड कर सकते हो, ठीक है। 7 नंबर का प्लेयर है आईवंग, जो राइट हैंड के बल्लेबाज है, राइट आर्म फास्ट मीडियम गेंदबाज है। तो गाइज इसका रिसेंट स्कोर देखिए 6 प्लस 1 विकेट 0 विकेट दूसरे मैच में, तीसरे मैच में 3 विकेट, चौथे मैच में 0 विकेट। तो स्मॉल लीग के लिए आपके लिए कुछ रिस्क बन सकता है, बट हाँ ग्रैंड लीग भी इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। 8 नंबर पे है अमनजोत कौर, जो राइट हैंड के बल्लेबाज है, राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी भी करती है। तो इसको देखिएगा ये चारों के चारों मैच में इनका कोई भी परफॉर्मेंस नहीं निकल के आया, तो आप इसको बिल्कुल भी अपने टीम में नहीं रखेंगे, इसको आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं। 9 नंबर पे आप देखिए हमरिया काजी है, राइट हैंड के बल्लेबाज, राइट आर्म मीडियम गेंदबाज है, इसका भी कोई परफॉर्मेंस नहीं है, इसको भी आप अपने टीम में नहीं ऐड करोगे। 10 नंबर पे आएगी कलिता, ठीक है, लेफ्ट हैंड के बल्लेबाज है, राइट आर्म मीडियम गेंदबाज है, ठीक है, 0 विकेट 0 विकेट 0 विकेट, कहीं से भी इसका परफॉर्मेंस नहीं निकल के आया है, इसको भी आप ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। चारों के चारों मैच में गेंदबाजी की है बट इनको विकेट नहीं मिला है, ठीक है। 11 नंबर का प्लेयर है सईका इश्क, जो काफ़ी अच्छी गेंदबाज है और लेफ्ट आर्म ऑफ डेस्क गेंदबाज है, यानी कि लेफ्ट आर्म स्पिनर है, लेफ्ट हैंड के बल्लेबाजी भी करती है। तो देखिए पहले मैच में 4 विकेट, दूसरे मैच में 2 विकेट, तीसरे मैच में 3 विकेट, चौथे मैच में 3 विकेट। तो कैप्टेंसी की चॉइस है ये, ठीक है, इसको आप अपने टीम में कैप्टन भी बना सकते हो। इम्पोर्टेंट बॉलर है, विकेट टेकर नेचर की गेंदबाज है, ये हमेशा हर मैच में आपको विकेट लेके देने वाली है, विकेट टेकर नेचर की गेंदबाज है, भरोसेमंद प्लेयर है, ठीक है। तो इसको आप अपने टीम में ज़रूर से रखेंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप इसको कर सकते हैं, ठीक है। अब गाइज यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं सीधे गुजरात वुमेन्स का जो प्लेइंग 11 है इसके बारे में, इसके रिसेंट का स्कोर क्या है इसके बारे में। तो देखिए ओपनिंग में आएगी एस मेघना, राइट हैंड के बल्लेबाज, राइट आर्म मीडियम बॉलर है। इसका रिसेंट स्कोर देखिए 2, 24, 8, 0, तो ये बिल्कुल बेकार परफॉर्मेंस है, इसको आप अपने टीम से बाहर कर सकते हो। और इनके साथ आएगी एल वर्ल्ड, ठीक है, जो राइट हैंड के बल्लेबाज है, पिछले तीनों मुकाबले में नहीं खेली, बट यहाँ पे चौथा मुकाबला खेली और 1 रन पे आउट हो चुकी। तो ये कहीं ना कहीं प्लेयर इम्पोर्टेंट है, टेक्निकल बल्लेबाज है, तो आप चाहे तो अपने ग्रैंड लीग में इसको रख सकते हो, लेकिन आप स्मॉल लीग से बाहर रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। और इसके जगह पे अगर डैंकली खेले तो फिर आप उसको अपने टीम में आंख बंद करके रख लेना, ठीक है। तो ये चीज़ें है यहाँ पे, ठीक है। अब गाइस यहाँ पे देखिए 3 नंबर के जो बल्लेबाज है हरलिन देओल है, इनका जो रिसेंट परफॉर्मेंस है आप यहाँ पे देख सकते हैं 0, 46, 67, 20, यानी कि काफ़ी ठीक ठाक है। इसको आप अपने टीम में पिक कर सकते हो। राइट हैंड के बल्लेबाज है और राइट आर्म ऑफ स्पिनर गेंदबाज है, कभी कभी गेंदबाजी भी करती है, बट इनको गेंदबाजी नहीं मिलने का चांस है क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे बहुत गेंदबाज इस टीम में भरे पड़े हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसको आप अपने टीम में ले सकते हो, बैटिंग से उम्मीद रखना। और यहाँ पे देखिए गार्डनर है, गार्डनर राइट हैंड बल्लेबाज है plus right arm off spinner गेंदबाज है, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे देखिए 0 प्लस 1 विकेट, 25 प्लस 0 विकेट, 19 प्लस 3 wicket, 0 plus 0 wicket, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये प्लेयर आपके लिए ठीक है और आपको इसको लेना है क्योंकि ये पूरे के पूरे ओवर करने वाली है, आपको बैटिंग से पॉइंट नहीं देगी तो आपको ये बॉलिंग से ज़रूर पॉइंट देने वाली है, ठीक है। तो इसको आप अपने टीम में ऐड कर सकते हो। वहीं बात करते हैं 5 नंबर के जो बल्लेबाज है हेमलता है, राइट हैंड के बल्लेबाज है और राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाज है, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे देखिए 29 रन, 21 रन, 16 रन, 5 रन, ठीक है। इसको आप चाहे तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, बट स्मॉल लीग के लिए रिस्क है, ठीक है। यहाँ पे 6 नंबर पे आएंगी और हम जो राइट हैंड के बल्लेबाज है, right arm leg break bowler है, ठीक है। इसका रिसेंट परफॉर्मेंस देखिए, पहले मैच में नहीं खेली, 8 रन प्लस 1 विकेट और 22 रन, यहाँ पे 0 विकेट, ठीक है। तो इसको भी आप ग्रैंड लीग में ही ट्राई कर सकते हैं क्योंकि स्पिनर को यहाँ पे टर्न मिल रही है तो कहीं ना कहीं ये विकेट आपको निकाल के दे सकती है, ठीक है। 7 नंबर के जो बल्लेबाज है सुषमा वर्मा है, विकेट कीपर सेक्शन से रहेंगी। रिसेंट परफॉर्मेंस देखिए 9 5 2, ठीक है। तो इसको आप अपने टीम में नहीं रख सकते हो, ड्रॉप कर लेना। चाहे तो आप ग्रैंड लीग में पिक करके ट्राई कर सकते हो 1-2 टीम में रख के। और 8 नंबर के जो है किम ग्रथ, देखिए इसको जो है किम ग्रथ जो है अभी प्रमोट भी किया जाता है इसको। अगर ये यहाँ पे 5 नंबर पे या फिर 6 नंबर पे भी आ सकती है, तो ये प्लेयर आपके लिए इम्पोर्टेंट है, इसको आप अपने टीम में रखेंगे। क्यों? क्योंकि राइट हैंड के बल्लेबाज है और राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है, ठीक है। तो विकेट टेकर नेचर की गेंदबाज है। बट यहाँ पे देखिए अभी पेसर को उतनी हेल्प नहीं मिल रही है, फिर भी ये आप विकेट निकाल रही है, ठीक है। जैसे कि देखिए पहले मैच में नहीं खेली और दूसरे मैच में देखिए 5 विकेट निकाली थी, ठीक है। तीसरे मैच में 0 विकेट, चौथे मैच में 0 विकेट, बट 32 रन की पारी खेली थी। तो कहीं ना कहीं आपके लिए ये इम्पोर्टेंट साबित होती है और इसको आप अपने स्मॉल लीग में ज़रूर से रखेंगे, ठीक है। 9 नंबर पे आएंगे तनुजा तनवर, जो लेफ्ट हैंड के बल्लेबाज है और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है, ठीक है। यहाँ पे देखिए 1 wicket, 0 wicket, 0 wicket, 0 wicket, ठीक है। तो देखिए इस मैच में ये प्लेयर इंपॉर्टेंट है, वो क्यों, मैं आपको अभी इसका रीज़न बता रहा हूँ, ठीक है। ये पूरे के पूरे अपनी बॉलिंग करेगी, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है। और यहाँ पे देखिए मुंबई इंडियंस के टीम में एक के ओपनर में देखिए लेफ्ट हैंड के बल्लेबाज यहाँ पे वाई भाटिया है, जिसको अगर हटा दे तो बाकी के सारे के सारे प्लेयर जो है टॉप ऑर्डर में राइट हैंड के बल्लेबाज है, जिसको ये आसानी से आउट कर सकती है, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड के जो गेंदबाज होते हैं वो राइटियों को बहुत जल्द आउट करती है, तो इस सिचुएशन में इनका जो है यहाँ पे परफॉर्मेंस निकल सकता है। ये प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पूरे बॉलिंग डालेगी, 1-2 विकेट तो आपको आसानी से निकाल के देने वाली है, ठीक है। तो इसको आप अपने टीम में पिक कर सकते हो। 10 नंबर पे आएंगी स्नेह राणा, जो टीम के कैप्टन है और राइट हैंड के बल्लेबाज है, राइट आर्म ऑफ स्पिनर गेंदबाज है। अभी तक तो कुछ खास नहीं की, लेकिन पहले मैच में 2 विकेट इन्होंने निकाला था, ठीक है। वहीं दूसरे तीसरे चौथे मैच में कुछ भी नहीं किया है, बट इनको आपको इस मैच में लेना है। इसका भी रीज़न मैं आपको बता दे रहा हूँ कि इसका रीज़न क्या है, ठीक है। अभी तो स्पिनर को यहाँ पे टर्न मिल रही है और ये है स्पिनर गेंदबाज ऑफ स्पिन। और यहाँ पे देखिए ओपनिंग में ही आपको मिल जाएंगे एक लेफ्ट हैंड के बल्लेबाज जो वाई भाटिया है, और इसके अलावा यहाँ पे देखिए दी गुज्जर है, ठीक है, धारा गुज्जर लेफ्ट हैंड के बल्लेबाज। तो ये दोनों के सामने ये बॉलिंग डालेगी और इनका हाई चांस है कि विकेट निकाल के आपको देने वाली है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप अपने टीम में रखेंगे स्नेह राणा को, ठीक है। और टीम के कैप्टन भी है, तो चाहेंगे कि हम अच्छे परफॉर्मेंस करें, तो ये चीज़ें यहाँ पे हो सकती है। तो गाइज मैंने सारे डाटा आपको बता दिया है क्लियर, और यहाँ पे कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट है और कौन फ्लॉप प्लेयर है, इसको भी हमने यहाँ पे आपको क्लियर कर दिया है। तो अब इसके अकॉर्डिंग हम लोग टीम क्रिएट करेंगे। बट एक चीज़ आपको मैं यहाँ पे और बता दूँ, देखिए यहाँ पर सही का इसके बारे में जो मुंबई इंडियंस की टीम है लेफ्ट हैंड के बल्लेबाज है, पहले ही मैंने आपको बताया है लेफ्ट आर्म ऑर्डक्स गेंदबाज है, तो सेम चीज़ें इन पे भी लागू होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे के सारे जो है राइट हैंड के बल्लेबाज है, जिसका विकेट ये आसानी से निकाल सकती है। बट यहाँ पे देखिए रिसेंट का स्कोर भी इसका ठीक ठाक है, ठीक है। तो इसको आप अपने टीम में ज़रूर से रखेंगे। अब गाइस यहाँ पे थोड़ी सी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं बॉलिंग के ऊपर कि कौन कितने ओवर के बॉलिंग करने वाली है इस मैच में। तो देखिए पहले हम लोग बात करेंगे मुंबई इंडियंस के। तो NS जो ब्राउन है ये पावर प्ले में आएंगी बॉलिंग करने और मिडिल में भी आ सकती हैं। और यहाँ पे पूरे जो फुल ओवर करने वाली है उसको हम यहाँ पे बता रहे हैं। तो इसके जो फुल ओवर करने वाली है पावर प्ले में भी और डेथ में भी गेंदबाजी करेंगी। वंग भी आपको डेथ में गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगी, पूरे के पूरे 4 ओवर करने वाली है। एमलिया केयर भी फुल ओवर करने वाली है, डेथ में गेंदबाजी करेंगी, पूरे के पूरे 4 ओवर करने वाली है, ठीक है। इसी तरह से मैथ्यू है, ये भी आपको 15वां 16वां ओवर करने आएंगी और पूरे के पूरे फुल ओवर करने वाली है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए NS broad जो है और जे कलिता ये आपस में शेयर कर सकती है, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे हो सकती है। अब यहाँ पे देखिए गुजरात के जो बॉलिंग है इसके ऊपर थोड़ा हम डिस्कस करेंगे, इनके कौन कौन से बॉलर्स है जिसको ये टीम यूज करेगी। तो यहाँ पे किम ग्रथ है, इसके बाद में टी कानवर है फुल ओवर करने वाली है, गार्डनर फुल ओवर करेगी और एस राणा फुल ओवर करेगी और वारहम जो है और मानसी जोशी और किम ग्रथ ये आपस में शेयर करने वाली है, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे हो सकती है। गाइज सब कुछ मैंने पूरा डिटेल्स आपको पूरा डाटा इस मैच के बता दिया है। अब इसके अकॉर्डिंग जो टीम क्रिएट होता है वो आपको सीधे Dream11 पे मिलेंगे, ठीक है। तो सीधे यहाँ से चलते हैं Dream11 पे, क्या टीम रहने वाली है, कौन कौन से प्लेयर को हम अपने टीम में ऐड कर सकते हैं, वो चीज़ें तो मैंने यहाँ पे आपको क्लियर बता ही दिया है। बट आपको जो डेमो टीम है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ।
तो गाइस देखिए यहाँ पे Dream11 open हो चुका है। टीम तो मैंने पहले से क्रिएट करके रखा है, आपको मैं एक बार यहाँ पे टीम दिखा दे रहा हूँ, सारे प्लेयर को यहाँ पे आपको दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको इससे कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो गाइस यहाँ पे देखिए my team पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे अपनी जो टीम है इसको हम ओपन करेंगे। जैसे कि देखिए यहाँ पे विकेट कीपर सेक्शन से मैंने वाई वाटिया को लिया है और बैटिंग सेक्शन से एच कौर को लिया है और एच देओल को लिया है, ठीक है। अगर डंकली खेलती है तो हम उसको भी अपने टीम में ऐड कर सकते हैं, वो स्नेह राणा की जगह पे, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे हो सकती है। अब गाइस देखिए यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन से एच मैथ्यूस है, एन शेखर है और ए केयर है, ए गार्डनर है और के ग्रंथ है, इसके अलावा यहाँ पे स्नेह राणा है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन से 6 प्लेयर को पिक किया है। वहीं बॉलिंग सेक्शन से टी कानवर को और एस एस को, ठीक है, इसको हमने यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन से पिक किया है। अब यहाँ पे कप्तानी यहाँ पे हमने एस एस को रखा है और वहीं वाइस कैप्टन H Matthews को रखा है, ठीक है। आप इसे चाहे तो रिवर्स भी कर सकते हैं। ऑलमोस्ट अभी के लिए जो फाइनल टीम है स्मॉल लीग की यही है। गाइज अगर इसमें कोई भी चेंजेस होंगे तो आपको सीधे टेलीग्राम पे मिलेंगे, तो टेलीग्राम को ज्वाइन करना सबसे ज़रूरी काम है। आप टेलीग्राम को ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। I hope कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे लाइक करना, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना। मन में कोई डाउट हो आप मुझे कमेंट करके कमेंट सेक्शन में बता सकते हो।